अभी इस क्लास में हम बात कर लेते हैं कुछ सम्मेलन या कार्यशाला, संगोष्ठी, इन सब पे। तो सम्मेलन सबसे पहले देखते हैं क्या होता है। कॉन्फ्रेंस, सम्मेलन या कॉन्फ्रेंस। दरअसल कॉन्फ्रेंस कई लोगों की एक सभा होती है। ध्यान से आप इसको सुनिए, इसमें कुछ फैक्ट नहीं है, बस आप समझ लें। ये कई लोगों की क्या है, सभा होती है। बहुत सारे लोग इसमें मिल करके बैठते हैं और किसी विषय के बारे में क्या करते हैं, विचार विमर्श करते हैं। यानी कई लोगों की सभा होती है, किसी विषय पे विचार विमर्श होता है। जैसे मान लीजिए पर्यावरणीय संकट है, विचार विमर्श करते हैं, या कोई और समस्या है, या कोविड के दौरान आपने देखा कि बहुत सारे कॉन्फ्रेंस हो रहे हैं, रोज़ ना रोज़ कोई ना कोई कॉन्फ्रेंस हो रहा था। तो जो कॉन्फ्रेंस होता है यानी सम्मेलन होता है, इसमें बहुत सारे लोग मिल करके बैठते हैं और किसी मुद्दे पर, किसी घटना पे वो क्या करते हैं, विचार विमर्श करते हैं। एक औपचारिक बैठक होती है। यहाँ आप समझ लें कि औपचारिक बैठक क्या होती है। औपचारिक बैठक इसे कहेंगे। औपचारिक और अनौपचारिक में अंतर होता है कुछ। औपचारिक का मतलब होगा कि नियम, रूल्स जो होते हैं, कुछ नियम होते हैं, कुछ कानून होते हैं, ठीक है, कुछ आदेश होते हैं, उनके अनुसार कार्य को किया जाए, ठीक है। जब आप नियमों में रह के किसी कार्य को करते हैं तो कहते हैं कि औपचारिक रूप से इस काम को किया गया है, यानी एक तौर तरीके से कार्य को संपादित करना या कार्य को पूरा करना। अनौपचारिक वो होता है जिसमें कोई रूल्स काम नहीं करते हैं, जब जैसा जो मिला उस कार्य को वैसे उस तरीके, अपने तरीके से पूरा किया आपने। किसी नियम या किसी परंपरा या किसी भी आदेश या विधि, इन सब से कोई लेना देना नहीं होता है, वो होता है अनौपचारिक, ठीक है, इनफॉर्मल। और ये है औपचारिक बैठक यानी फॉर्मल। तो जो सम्मेलन होता है उसके कुछ रूल्स होते हैं। ऐसे नहीं होता है कि दस लोग इकट्ठा हो गए और सम्मेलन शुरू हो गया, वो उनको गाली दे रहे हैं, वो उनको गाली दे रहे हैं, नहीं। एक तरीके से मिलेंगे, एक तरीके से बैठेंगे और फिर वो अपनी बातचीत शुरू करेंगे, विचार विमर्श करेंगे। तो औपचारिक का मतलब यही होगा। एग्जाम्पल अगर देखा जाए तो औपचारिक बातचीत जो होती है आपकी अध्यापक के साथ में औपचारिक बातें होती हैं। एक अध्यापक से जब आप मिलते हैं ऑफिस में जा करके तो क्या होता है, औपचारिकता है कि आप गेट खोलते ही पहले तो परमिशन लेते हैं, पूछते हैं अंदर आने के लिए, या फिर आप गेट खोले और सीधा धड़ल्ले से अंदर चले गए, नहीं, आप दरवाजे तक जाते हैं और फिर पूछते हैं। तो जब अध्यापक कहता है कि नहीं आइए, तो फिर आप जाते हैं अंदर। आप जाते ही बैठते नहीं हैं, बल्कि वो कहता है कि बैठिए और फिर बताइए क्या प्रॉब्लम है आपको।
ये हो गई। या आप बात की अपनी शुरुआत भी करते हैं तो सर, यानी सर शब्द आपने पहले बोल दिया, ये क्या है, ये एक औपचारिक मीटिंग है आपकी, वहाँ पर आपकी पूरी बात सुनी जाएगी, फिर तभी सर दोबारा वो बोलेंगे। अनौपचारिक मीटिंग कैसे होगी? आपका कोई दोस्त है जो वो भी ऑफिस में बैठा है, या फिर वो कहीं क्लासरूम में बैठा है या अपने कमरे पर है, आप गए धड़ल्ले से मारे हाथ और दरवाज़ा खुला, बिना कुछ सोचे समझे आप रूम में पहुंच गए, दो चार बातें भी सुना दी, उसके बाद आप हाल चाल कर रहे हैं। ये अनौपचारिक मीटिंग है आपकी, इसके लिए आपने किसी रूल्स को फॉलो नहीं किया। तो औपचारिक और अनौपचारिक में यही फर्क होता है। तो जो सम्मेलन होता है वो औपचारिक बैठक होता है, ठीक है। एक प्रकार का जो बड़े समूह की सभा होती है, इसमें बहुत सारे लोग होते हैं, कॉन्फ्रेंस में सैकड़ों हजारों लोगों की ये सभा होती है, सैकड़ों लोग मिलते हैं। जैसे आप देखते हैं ना कि संयुक्त राष्ट्र की एक संस्था UNFCCC, उसके सम्मेलन में तकरीबन हज़ार बारह सौ पंद्रह सौ, हमको लगता है दो ढाई हज़ार लोग भी शामिल होते होंगे, सभी देशों के प्रमुख, प्लस जितने एनजीओ हैं जो पर्यावरण से संबंधित हैं, डेवलपमेंट से संबंधित है, वो सारे एनजीओ के मेंबर्स, मतलब मिला करके हज़ार पंद्रह सौ लोग लगभग में उस सभा में बैठते हैं, उस कॉन्फ्रेंस में जो कॉप होता है, ठीक है। इसके बाद में फिर होता क्या है कि जो सदस्य यहाँ पर गए हैं वो सब कोई ना कोई कार्य लेकर गए हैं और कोई ना कोई research लेकर गए हैं, कोई ना कोई जानकारी उनके पास है। तो क्या करते हैं, सूचनाओं का आदान प्रदान करते हैं। सूचनाओं का आदान प्रदान होता है किसके बीच में? सदस्यों के बीच में। भाई कॉन्फ्रेंस में बैठे हैं, आप बातचीत कर रहे हैं, तो आपके पास जो विचार है या आप सूचनाएं हैं उनका क्या करेंगे आप, एक दूसरे से शेयर करेंगे। हम्म, ये भी एक होता है इसमें। इस तरह का जो सम्मेलन होता है आमतौर पर किस फील्ड में होता है? हम्म, शैक्षिक रूप से, शैक्षिक फील्ड में। शैक्षिक फील्ड में कैसे होता है? जैसे आपके गार्जियन की मीटिंग बुलाई जाती है, आप छोटे स्तर पे भी देखें या बड़े स्तर पे, तो अक्सर होता है कि स्कूल में एक आयोजन होता है, उस आयोजन में होता है बच्चों से बोल दिया जाता है कि अपने गार्जियंस को लेकर आना। तो जो आपके गार्जियंस जब जाते हैं तो अध्यापकों के साथ वो बैठते हैं और फिर वहाँ पे कुछ बातें होती हैं उनके बीच में जो आपको नहीं पता होती हैं, ठीक है। या फिर कोई व्यावसायिक सम्मेलन है, जैसे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे आप देख रहे हैं कि बहुत सारे संगठन हैं, जैसे एससीओ है या बिम्स्टेक है, तो जो ये आसियान है, है ना, ये सब जो सम्मेलन है, जो व्यावसायिक सम्मेलन होते हैं, इसके भी समय समय पे कॉन्फ्रेंस होते हैं, सम्मेलन बुलाया जाता है, लोग बैठते हैं, बातचीत करते हैं, हुँ? या शांति सम्मेलन है, ये सब हो सकते हैं। इतने सारे सम्मेलन इसमें शामिल जो भी बड़े स्तर के होते हैं, ठीक है। इसमें कोशिश होता है कि कोई निष्कर्ष निकाला जाए। आप किसी मुद्दे पे बैठे हैं, आप बातचीत किए हैं, तो कोशिश होनी चाहिए कि आप बातचीत करके एक निष्कर्ष तक आप पहुँचें कि क्या है जो मूल समस्या थी उसका समाधान है, या फिर क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए। तो इस पे एक रिजल्ट भी निकलता है आपके साथ, ठीक है। तो यही होता है क्या, एक विशेषता इसकी और होती है कि ये एक दो तरफा प्रक्रिया है।
दो तरफा प्रक्रिया का मतलब होगा कि एक तरफा प्रक्रिया भी कोई होती होगी। तो पहले एक तरफा प्रक्रिया क्या होती है, जहाँ पर कोई एक ही बोले और सब लोग उसको माने, यानी बातचीत ना हो बल्कि ऑर्डर दिए जाते हों, वो एक तरफा प्रक्रिया होती है। लेकिन यहाँ सम्मेलन है, यहाँ हर व्यक्ति अपने विचारों को रखेगा, सूचनाओं का आदान प्रदान करेगा। तो यहाँ पे दो व्यक्तियों के बीच में बातचीत होती है, तो इसलिए ये दो तरफा प्रक्रिया है। यहाँ पर कोई बहुत बहुत बड़ा कोई हेड नहीं होता है, सब लोग मिल करके इसका आयोजन करते हैं और सब इसके हेड होते हैं, सब इसके मेंबर होते हैं। ठीक है, तो ये तो बात थी कुछ जो सम्मेलन की। अब हम बात करते हैं कार्यशाला या वर्कशॉप क्या होता है। कार्यशाला या वर्कशॉप ये क्या होता है? ये सेमिनार जो होता है, सेमिनार से छोटी लेकिन ज़्यादा सेंट्रलाइज होती है, केंद्रित होती है। ठीक है, इसका संबंध समस्या समाधान के व्यवहारिक पक्षों से होता है। सेमिनार से छोटी होती है, सेमिनार से छोटी सभा, ज़्यादा केंद्रित। ठीक है, ये आप ध्यान रखिएगा कि ये ज़्यादा केंद्रित होती है और समस्या समाधान के व्यवहारिक पक्षों पे फोकस होती है। समस्या समाधान के व्यवहारिक पक्षों पे बात करता है, व्यवहारिक पक्षों पर केंद्रित यह बात करता है। ठीक है, इसमें छात्रों को नए कौशल यानी नए स्किल्स सीखने का मौका मिलता है। क्रियात्मक विकास के आधार पर प्रशिक्षण के माध्यम से समस्या का समाधान होता है। क्रियात्मक विकास का मतलब होगा एक्शनेबल डेवलपमेंट, यानी आपसे कार्य के माध्यम से आपसे कोई कार्य कराया जा रहा है। तो जब आप क्रियाशील होते हैं तो आप ज़्यादा बेहतर तरीके से चीज़ों को सीख पाते हैं और कार्य के दौरान आपके पास जो एक्सपीरियंस होता है वो क्या है, एक स्किल्स होती है, यानी आपके अंदर कौशल होता है उस कार्य को फिर स्वतंत्र रूप से करने का। ठीक है, इसलिए ज़्यादातर इस तरह का आप देखेंगे इंजीनियरिंग के जो छात्र होते हैं उनका जो ट्रेनिंग होता है, इंजीनियरिंग के जो बच्चे होते हैं उनके लिए प्रशिक्षण कार्यों में इस तरह का आयोजन होता है। किसका? वर्कशॉप का होता है, यानी कार्यशाला। कार्यशाला का अर्थ ही हुआ कि कार्य को करने वाला जो आ, सेमिनार हो या सभा आयोजित की जाए जिसमें ट्रेनिंग होती है एक तरीके की। ठीक है, तो खास तौर पे इंजीनियरिंग के कैंडिडेट्स के साथ इस तरह से होता है कि उन्हें ट्रेनिंग जो दी जाती है वो इसी कार्यशाला के माध्यम से होता है। ठीक है, तो <clears throat> इसका उद्देश्य क्या होता है कि विषय से संबंधित जो जटिल समस्याएं हैं उनको प्रैक्टिकली करके या करा के सिखाया जाए, उसको सॉल्व किया जाए। ठीक है, तो ये कार्यशाला आप ध्यान में रखें कि जो as a training, as a practically जब चीज़ें होती हैं तो उसको कार्यशाला का नाम दिया जाता है या वर्कशॉप होता है। ठीक है, खासतौर पे ये इंजीनियरिंग के छात्रों के लिए होता है इस तरह के आयोजन। एक होता है परिसंवाद या उच्च स्तरीय संवाद भी इसे कहते हैं।
परिसंवाद या उच्च स्तरीय संवाद, ठीक है। सिंपोजियम इसका अंग्रेजी में इसको बोलते हैं, तो ध्यान रखिएगा। ये क्या होता है उच्च स्तरीय संवाद का मतलब आप देख लें कि जब बातचीत का जो होगा लेवल जो होता है वो सबसे उच्च कब होता है, जब आप विचारों पे बात करने लगे। हम्म? तो इसे विचार समिति भी कहा जाता है। विचार समिति का मतलब कि कुछ मेंबर्स बैठ करके किसी मुद्दे पे विचार करते हैं, विमर्श करते हैं, एक कमेटी की तरह होते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं, चार छः दस लोग होते हैं इस तरह के संवाद में, ठीक है। ये उच्च स्तरीय वाद विवाद या विचारधाराओं पर केंद्रित होती हैं। आप डिबेट वगैरह भी देखते होंगे, सुनते होंगे, वो सब भी किसके तहत आती हैं, इसी के अंदर आती हैं। संवाद मतलब बातचीत, परिसंवाद मतलब होगा थोड़ा सा उससे ऊपर का लेवल, जहाँ पे किसी विशेष और महत्वपूर्ण मुद्दों पर चिंतन मनन किया जाता है या विचारधाराएं जहाँ पर आती हैं, तो ये होता है परिसंवाद में या फिर उच्च स्तरीय संवाद में। सिंपोजियम शब्द का जो अर्थ है, ये जो आप यहाँ पर देख रहे हैं सिंपोजियम लिखा हुआ है, कभी-कभी ये पूछ लेता है कि सिंपोजियम शब्द से आप क्या समझते हैं, तो इसका मतलब होता है, जो अर्थ होता है वो बौद्धिक मनोरंजन, ठीक है। तो इसका अर्थ क्या है, बौद्धिक मनोरंजन, ये इसका शाब्दिक अर्थ होता है। तो ये अब इस तरह का सम्मेलन जो संवाद होता है, बात विचार होते हैं, ये कब होता है, ज़्यादा संभावनाएं तब बनती हैं जब आपको ग्रुप डिसीजन लेना हो, यानी एक सामूहिक निर्णय लेने में ये इस तरह की जो बातें होती हैं, संवाद होता है या बातचीत होती है, वो ग्रुप डिसीजन यानी जो सामूहिक निर्णय होता है उसके लिए काफ़ी सहयोगी होती है। काफ़ी अच्छा तकनीक है ये कि जब चार लोग बैठ करके किसी मुद्दे पर डिस्कस करके बढ़िया से फिर आप डिसीजन लें तो वो ज़्यादा प्रभावी और ज़्यादा पारदर्शी भी होता है। अधिकांश लोग क्या होता है कि अब भाई जब सब लोग डिस्कस कर रहे हैं, लड़ाई झगड़ा करके जब किसी पे सहमति बन रही है तो सब लोग लगभग सहमति बनेगी, क्योंकि जब तक लोग सहमत नहीं होंगे किसी एक बात पे तब तक वो डिबेट चलेगा, और जब विवाद खत्म होगा तो किसी मुद्दे पे खत्म होगा जहां सब लोग सपोर्ट करेंगे और वही डिसीजन होगा। तो इसकी ये खास विशेषता होती है, ठीक है। उद्देश्य क्या होता है कि तात्कालिक समस्या के विभिन्न पहलुओं की जानकारी तथा उन्हें पहचानने और उनके क्षमताओं का विकास करना। यानी कोई तात्कालिक समस्या है, आमतौर पर इस तरह का डिस्कशन तभी होता है कि तत्काल में कोई समस्या है और उसका तत्काल में समाधान ढूंढना है। चार लोगों ने बैठ करके आपस में डिस्कशन शुरू किए और किसी निष्कर्ष पर पहुंचे और फिर उसको लागू किया गया। तो ये होता है परिसंवाद जो आपने देखा। शोध प्रबंध लेखन मतलब थीसिस राइटिंग, ठीक है, थीसिस राइटिंग ये क्या होता है और थीसिस राइटिंग होती कैसे है, कितने भागों में लिखा जाता है। हुँ? ये एक विधा है। विधा का मतलब होता है कि क्या है, एक परंपरा है या एक शैली है, इस तरह की बातें भी आप कह सकते हैं, जो research के संपूर्ण तथ्यों को क्या करता है, एकत्रित करता है। research के संपूर्ण तथ्यों को एकत्रित करेगा, संकलित करता है। संकलन का मतलब समझ रहे हैं ना, जोड़ना, इकट्ठा करना। सुसंगठित मतलब व्यवस्थित करता है। जो आप थीसिस लिखते हैं उसमें होता क्या है कि आपके research के जितने भी मटेरियल्स हैं, जो भी डाटा है, आंकड़े हैं, जो भी तथ्य हैं, संपूर्ण प्रक्रिया में research के दौरान जो कुछ भी आपने कलेक्शन किया है, जो कुछ आपने सोचा समझा है, जो कहीं कहीं लिखे हैं आप, जो डॉक्यूमेंट्स इकट्ठा किए हैं, इन सब को क्या करेगा ये एक जगह पे व्यवस्थित और संगठित रूप से जब आप कहीं पे लिखते हैं, एक जगह पे करते हैं इनको, वही होता है थीसिस। ठीक है, इसका जो प्रारूप होता है मुख्य वही है कि थीसिस राइटिंग में हम उसके प्रारूप पे बात करते हैं। इतना तो समझ में आ गया कि थीसिस का अर्थ हो गया, थीसिस राइटिंग का जो अर्थ है वो कि आपकी संपूर्ण research को एक जगह पे कहीं व्यवस्थित रूप में लिखना। तो थीसिस लिखने का जो प्रारूप होगा वो कैसा होगा, यही इम्पोर्टेंट है। भाई आप रिसर्चर हैं तो निश्चित रूप से आपको भी लिखना है थीसिस, और अगर आपको लिखना है तो आप आज ही जान लीजिए कि हम थीसिस को किन किन भागों में बांट करके पहले क्या लिखेंगे, फिर बाद में क्या लिखेंगे, फिर उसके बाद में क्या लिखेंगे। इसको तीन चरणों में बांट कर देखते हैं। प्रारंभिक चरण में या प्रारंभिक भाग, पूरा शोध जो है आपका वो तीन भागों में लिखा जाएगा। तो पहले भाग में क्या करेंगे हम, सबसे पहले क्या लिखा जाएगा, सात सेक्शन इसके बनेंगे। पहले में मुख्य पृष्ठ होगा, टाइटल पेज। एक एक पेज पे आपको क्या लिखना है यहाँ पर यही बताया जा रहा है। तो सबसे पहला क्या है, मुख्य पृष्ठ। मुख्य पृष्ठ का मतलब मेन पेज जो होता है, ठीक है, इसी को बोलते हैं टाइटल पेज। क्या बोलते हैं, टाइटल, जिसमें आप आपका विषय क्या है, कैसे है, जो भी आपका टाइटल होता है इसमें वही लिखा जाता है, टाइटल पेज होता है। इसमें लिखते क्या है कि शोध का जो मुख्य पृष्ठ है उसके संपूर्ण स्वरूप की रूपरेखा प्रस्तुत करता है। यानी आपका जो पूरा का पूरा research पेपर है उसका एक प्रारूप होगा पूरा का पूरा यहाँ पे आप दिखाएंगे। मतलब ये नहीं है कि आप पंद्रह पेज में लिखेंगे, बहुत शॉर्ट करके आप यहाँ पे उस चीज़ को, टाइटल का मतलब होगा एक्सप्लेनेशन नहीं देना, बस आपको टाइटल ही तो लिखना है। पहले पेज में आप क्या करेंगे, जो मुख्य पृष्ठ होगा उसमें आप टाइटल लिखेंगे। फिर होता है अप्रूवल लेटर। अप्रूवल लेटर का मतलब होगा अनुमोदन पत्र।
अनुमोदन पत्र। जब आप विश्वविद्यालय में मान लीजिए आपके जो विभाग के जो अध्यक्ष हैं या पर्यवेक्षक हैं या फिर आपके विश्वविद्यालय की जो कोई एडवाइजरी कमेटी है, परामर्शदात्री समिति है, वो अंतिम रूप से जो रिसर्चर होते हैं उनके शोध को क्या करते हैं, प्रमाणित करते हैं कि आपका शोध एकदम सही है। जो आप सबमिट करते हैं research अपना, तो वो प्रमाणित हो जाता है और उसका एक सर्टिफिकेट आपको दिया जाता है, प्रमाण पत्र। यानी अप्रूवल जो होता है कि वो कमेटी ने अप्रूव कर दिया कि आपका ये एकदम सही है, अब आप इस पर थीसिस अपना आगे बढ़ाएं। तो जो अप्रूवल होता है वो भी आपको कहाँ कर देना होगा, सेकंड पेज पे आपको, यानी उसके इसके अगले चरण में आपको अपना अनुमोदन पत्र देना होगा, ताकि पाठक जो होते हैं, यानी पढ़ने वाला, उसको पता चले कि ऐसा ना हो कि आपने उसको मालूम ना हो, उसको भरोसा कैसे होगा कि भाई आपका research जो हम पढ़ रहे हैं, आपका थीसिस, तो हमारा टाइम तो नहीं बर्बाद हो रहा है। ये अप्रूवल होता है जो आपकी संस्था, विश्वविद्यालय या उसके आपके विभाग के अध्यक्ष जो होते हैं या जो परामर्शदात्री समिति है वो अंतिम रूप से प्रमाणित करती है, वही प्रमाण पत्र आपको यहाँ इंक्लूड करना होता है, जिससे कि पाठक को भरोसा हो जाए कि इस विश्वविद्यालय द्वारा ये प्रमाणित है। ठीक है, अगला होता है विषय वस्तु सारणी यानी टेबल ऑफ कंटेंट। क्या होता है? विषय वस्तु सारणी, टेबल ऑफ कंटेंट। इसमें आप क्या डालते हैं, इसमें जितने भी मुख्य अध्याय हैं आपके शोध के, भाई बहुत सारे अध्यायों में तो आप बांटेंगे शोध को अपने, उन अध्यायों और उनके अंतर्गत आने वाले जो शीर्षक हैं, उपशीर्षक हैं, हेडिंग, सब हेडिंग वगैरह जो होती हैं, उन सबको भी आप इस पे लिखेंगे। आप आ, किताब पढ़ते हैं तो जो विषय सूची आप देखते हैं ये वही होता है। ठीक है, जिसमें आप देखते हैं कि चैप्टर का नाम अध्याय दिया हुआ है, अध्याय के अंदर चैप्टर का नाम दिया हुआ है, चैप्टर के अंदर उसके आ, कितने पार्ट में बटे हुए हैं उस पूरे वो सब दिया हुआ है। उन सब के आगे पृष्ठ संख्या भी दी हुई है कि आप डायरेक्टली उस पेज पे जाकर इस इंफॉर्मेशन को वहाँ से आप पढ़ सकते हैं। अगले नंबर पे आप प्राक्कथन देंगे, यानी प्रेफेस जो होता है ना, प्राक्कथन में क्या होता है कि व्यक्ति है या कोई संस्था है या परिवारजन है, उनके उनके प्रति जो आप आभार व्यक्त करते हो, किताबों में आप देखते होंगे ये सब लिखा हुआ मिलता है। प्राक्कथन से एक पेज आपको मिल जाता होगा वहाँ। इसमें वही होता है कि जो आप भाई आपने research के दौरान बहुत सारे लोगों से सहयोग लिया है, तो आप अपनी किताब जो आप थीसिस लिख रहे हैं उसमें क्या करेंगे, एक पेज में आप उन सबको क्या करेंगे, आभार व्यक्त करेंगे कि आप ये जो मेरे सहयोगी रहे हैं, जिन जिन से हमें सहयोग मिला है, उन सबका आभार व्यक्त करते हैं। इस तरह की बातें आप लिखते हैं उसमें। ठीक है, क्रेडिट देते हैं आप उनको। फिर आती है बात तालिका सूची की। ठीक है, क्या है तालिका सूची?
तालिका सूची का मतलब होता है लिस्ट ऑफ टेबल। इसमें क्या देते हैं आप, आप किताब जब पढ़ते हैं तो किताब पढ़ने के दौरान आप देखते होंगे कि बहुत सारे बीच में पेज में लिखा होता है तालिका 1.1, तालिका 1.2। ये जो तालिका होता है वो एक बॉक्स होता है। कैसा होता है? एक बॉक्स होता है और इस बॉक्स में कुछ लिखा होता है, नीचे लिखा रहता है तालिका 1.1। ये आप जब पढ़ते हैं किताब तो जो स्टडी होती है, जो मटेरियल सब बीचों में कहीं लिखा रहेगा, लेकिन अगर मुझे ढूंढना हो कि वो तालिका 1.1 जो है उसमें क्या लिखा हुआ है, और हमें अगर पूरी किताब का एक एक पन्ना ना पलटना पलटने का मन ना हो तो हम क्या करेंगे, तालिका सूची में जाएंगे और तालिका सूची में लिखा होगा तालिका 1.2, इसके आगे मटेरियल्स इसके अंदर क्या लिखा गया ये होगा, तुरंत हम देख लेंगे 1.2 मतलब ये पेज नंबर इतने पे ये तालिका दी हुई है, उसका डिटेल आप तालिका सूची में दिए हैं, तो वहीं पे हम डायरेक्टली जा करके उस बॉक्स को वहाँ देख सकते हैं। ठीक है, इसके लिए होती है तालिका सूची। फिर बात आती है ग्राफ और चित्र की एक सूची बनाना। भाई एक आप बहुत सारा ग्राफ होगा या चित्र होगा जो आप पेज में दिए होंगे, तो इनकी जो तालिका होती है, तालिका मतलब सूची होती है, उसको भी आप एक पेज में लिखेंगे शुरुआत में ही, और उस पेज में आप दिए होंगे जितने चित्रों का आपने प्रयोग किया है, जितने ग्राफ्स आपने दिए हैं, वहाँ पे लिख देंगे ये ग्राफ तालिका संख्या ये होगा। तालिका मतलब बॉक्स होता है ना, तो उस बॉक्स नंबर में ये दिया हुआ है ग्राफ, और वो बॉक्स किस पेज पे दिया हुआ है वो पेज नंबर आप आगे डाल देते हैं। और जो पाठक होते हैं डायरेक्टली उसी पेज को खोलते हैं और अपना काम अपना पढ़ के वो आगे बढ़ते हैं। तो ग्राफ और चित्र तालिका भी इसमें होता है। उसके बाद में एक एक सेक्शन होता है क्या, सारांश का, कंक्लूजन या समरी जो होता है। ठीक है, इसमें क्या करते हैं कि जो बहुत कम पृष्ठों में थोड़े से पेज में निष्कर्ष निकल दिया जाता है। इसमें सामान्यीकरण यानी जो विषय वस्तु है उसको एकदम आसान और सरल भाषा में लिख दिया जाता है, थोड़े में शॉर्ट करके, और सुझावों के साथ लक्ष्य क्षेत्र यानी आपके जो थीसिस है वो किस टारगेट को फेस कर रहा है ये भी उसमें इसकी पूरी रूपरेखा निर्मित की जाती है। ठीक है, इसका मुख्य उद्देश्य क्या है, इन सब बातों को आप लास्ट में एक पेज में लिख करके यहाँ यानी निष्कर्ष में क्या होता है, निष्कर्ष या सारांश, ये भी आप किताब में जब पढ़ते होंगे ना तो वहाँ ये लिखा हुआ मिल जाता है। ये तो हो गया पहले भाग की तैयारी आपकी कि फर्स्ट पार्ट में आप इतनी चीज़ों को इंक्लूड करेंगे अपने थीसिस के दौरान। ठीक है, अब इसका मेन भाग शुरू होता है शोध प्रबंध का, मुख्य पृष्ठ, मुख्य जो भाग होगा इसका, उसमें देख लेते हैं कितने भागों में बांटा गया। मुख्य भाग में आपको क्या लिखना होता है, ये तो था प्रारंभिक भाग, अब जो दूसरा आता है वो मुख्य भाग।
ठीक है, मुख्य भाग पांच भागों में बटा होता है, पांच छह भागों में ये भी बांट कर देख इसमें लिखा जाता है। सबसे पहला, पहले नंबर पे आप क्या लिखते हैं इसमें, भूमिका, पूरे विषय की, आप विषय में क्या करने वाले हैं, ठीक है, इन सब का एक वैज्ञानिक प्रारूप इसी में दिया जाता है। ठीक है, समाहित होता है, बहुत छोटा सा होता है भूमिका यानी इंट्रोडक्शन, एक पेज दो पेज का या डेढ़ पेज का होता है, जिसमें आप पूरे विषय की समग्र जानकारी को कहते हैं ना, यही होता है गागर में सागर भरना। आप एक छोटे से गगरी में पूरा समुद्र ला के डुबा देते हैं, भर देते हैं। फिर दूसरे स्टेप में आप क्या करते हैं कि जो संबंधित साहित्य होता है उसका सर्वेक्षण जो है वो अंकित किया जाता है। संबंधित साहित्य का मतलब जो वही आप जो research के दौरान जिन जिन चीज़ों का सर्वेक्षण किए हैं, संबंधित साहित्य का सर्वेक्षण लिखा जाएगा। ठीक है, उसके बाद में फिर research डिजाइन आएगा। research डिजाइन में क्या करते हैं, इसमें आपने जो समाधान ढूंढा है, पूरा का पूरा शोध आपका जो है वो आप उसके लिए कोई डिज़ाइन आपने तैयार किया होगा, उस डिज़ाइन को आप यहाँ पे कंप्लीट करते हो। ठीक है, research डिज़ाइन इसको आप पूरा जब कर लेते हैं, research डिज़ाइन में बस वही है कि शोध को संगठित एवं व्यवस्थित रूप से संपन्न करने की रूपरेखा, यानी जो आपका research है उसको व्यवस्थित तरीके से आप लिखें, इसकी रूपरेखा जो होती है। फिर अगले चरण में आंकड़ा विश्लेषण एवं विवेचन, आंकड़ा विश्लेषण और विवेचन, यही जो मुख्य भाग होता है, इसमें आप मटेरियल्स लिख रहे हैं, वो सब तो था पेज जो आप, आपके इस सब को ना शॉर्ट में दिखाने के लिए लिस्ट थी पहले भाग में, लेकिन दूसरे भाग में आप लिख रहे हैं research रियल में। ठीक है, तो जो आंकड़े हैं आपके पास उन आंकड़ों को लिखेंगे, उनका विश्लेषण करेंगे, उनकी विवेचना भी करेंगे। विवेचना मतलब उनका एक निष्कर्ष तक आप पहुंचेंगे, समालोचना जो होगी, यानी डाटा वगैरह जो है उनको अच्छे से आप एक्सप्लेन भी कर लेंगे इस सेक्शन में। और फिर आता है शोध उपलब्धियां, निष्कर्ष और सामान्यीकरण। शोध की उपलब्धियां क्या हैं, निष्कर्ष, सामान्यीकरण, ये सब इसमें आप इस वाले हिस्से में लास्ट में लिखते हैं। यानी जो मुख्य पेज होता है आप उसको कुछ इस तरीके से आप डिजाइन। ये अंतिम अध्याय होता है शोध का, ध्यान रहे ये वाला जो अध्याय है ये अंतिम होता है, ये कंप्लीट लास्ट होता है। ये संपूर्ण शोध में मुख्य सार तत्वों को प्रस्तुत करता है, ठीक है। उद्देश्यों की कहाँ तक प्राप्ति हुई है, कितने उद्देश्य इसके, जैसे आपने शुरुआत में बहुत सारे उद्देश्य निर्धारित किए थे ना, तो जितना उद्देश्य आप कहाँ कितने प्राप्त हुए हैं आपको, कुछ कमियां रह गई हैं, कुछ त्रुटियां रह गई हैं, उन सब बातों को आप यहाँ लिखेंगे। और लास्ट में एकदम क्या करेंगे, सुझाव और संस्तुति। लास्ट में आप किताब पढ़ते भी हैं ना, तो देखते हैं लास्ट में सुझाव दिया होता है अंतिम में जाके उस विषय में। आप अक्सर इस तरह के जो थीसिस किताब जो पढ़ते हो तो सब्जेक्ट की आप पढ़ते हैं, लेकिन जब आप किसी समस्या केंद्रित कोई research पढ़ते हैं, थीसिस पढ़ते हैं, तो वहाँ लास्ट में सुझाव भी आपको मिल जाता है, ठीक है। इसमें इस वाले में क्या करता है कि जो शोधार्थी होता है सुझाव वाले सेक्शन में, उसमें अपने आने वाली समस्याओं के बारे में कुछ सुझाव देता है। भाई शोध उसने किया है, मैंने शोध में बताया था कि शोध एक ख़त्म नहीं होता तब तक दूसरी समस्या आ जाती है, तो उसके research को समाप्त होते होते जो उसमें और समस्याएं रह गई हैं या फिर आ रही हैं, उन समस्याओं के लिए वो कोई ना कोई सुझाव दे कर जाएगा, जिससे कि आने वाले समय में कोई दूसरा शोधार्थी जब शोध करे, research करे, तो उन समस्याओं को वो पहले से जानता रहे, ठीक है। ये तो इसका मुख्य भाग हो गया research लिखने का, आपका थीसिस लिखने के। अब एक लास्ट वाला जो सेक्शन है उसको संदर्भ सूची बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जो तीसरा भाग होता है, ये तो मुख्य भाग है, जो तीसरा भाग होता है उसको संदर्भ सूची बोलते हैं। इसमें आप रेफरेंस देते हैं। क्या करते हैं? रेफरेंस। इसको अंग्रेजी में रेफरेंस बोलते हैं, संदर्भ सूची को। तो <clears throat> शोध के दौरान जितनी भी सामग्रियों का आपने प्रयोग किया है, किसका, जितनी भी सामग्रियों का प्रयोग किया है आपने, उनके स्रोत आप यहाँ लिखते हैं, ठीक है। शोध के दौरान प्रयुक्त की गई सामग्री का स्रोत, ठीक, ये होता है रेफरेंस। एक होता है अपेंडिक्स परसिस्ट। इसके तहत प्रश्नावली, साक्षात्कार, मानचित्र, दीर्घचित्र, दीर्घ प्रश्न, ये जो आप आ, पेपर में, किताबों में आप पढ़ते हैं, लास्ट में आपको जो मिलता है ना क्वेश्चंस वगैरह, वो सब परसिस्ट में जोड़े जाते हैं, ठीक है। इसमें एक होता है परसिस्ट। परसिस्ट में यानी अपेंडिक्स, ये अवशिष्ट होता है। आप ये मानकर चलिए कि जब आप लिख रहे हैं अपना ग्रंथ, ग्रंथ मतलब थीसिस, उस दौरान जिन जानकारियों को, जिन सूचनाओं को आप बीच में नहीं लिख पाते हैं, लेकिन वो इम्पोर्टेंट जानकारी है, उसको आप छोड़ना नहीं चाहते, तो आप क्या करें, उनके लिए एक अलग डिपार्टमेंट बना दिया गया है। कौन सा? अपेंडिक्स वाला। इसमें जो इम्पोर्टेंट महत्वपूर्ण जानकारी है उसको आप लिखते हैं। जैसे क्वेश्चन पेपर वगैरह आप डालना चाहते हैं, उसमें कुछ मानचित्र वगैरह कुछ एक्स्ट्रा डालना चाहते हैं, या कुछ दीर्घ प्रश्न डालना चाहते हैं, लंबे बड़े प्रश्न, ठीक है, जो विचारशील हो, किसी कारण से वो मेन में नहीं आ पाए हैं, मुख्य लेख में नहीं आ पाए हैं अगर, तो फिर उनको लास्ट में यहाँ पे लिख दिया जाता है। एक होता है इंडेक्स, ठीक है, क्या होता है? इंडेक्स। ये वही इंडेक्स होता है जो आपको डायरेक्टली कहाँ पहुंचाता है, मुख्य पृष्ठ पे पहुंचाता है। मुख्य पृष्ठ पे सीधा आप इंडेक्स में जाते हैं, विषय सूची देखते हैं और फिर किसी निश्चित अध्याय या उसके किसी भाग में आप पहुंच जाते हैं, ठीक है। तो ये होता है शोध प्रबंध और शोध प्रबंध के प्रारूप, ठीक है। अब Research Aptitude में दो बातें और बची हैं, अनुसंधान नैतिकता और अनुसंधान में ICT, और कुछ शब्दावलियां हैं जिस पे हम चर्चा अगली क्लास में करेंगे।